Hi guys, मैं आपका host Ajay और आज में पास है Infinix S4 smartphone मैं इसको अन्बोक्स करने वाला हूँ गोडिव्यू करने वाला हूँ आपका थे अन्बोक्स करने वाला हूँ और आम इसको इंबोक्स करने केसे जाएगा इसको मैं यूस कर रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से खोल चुका हैं डबे को, तो इसका 200 USB है, इसका 32 megapixel front facing camera, selfie camera और 4000 mAh battery, तो चलिए यहाँ पे हम box को कर देते हैं, unbox, और guys यह device है, device को चलिए cover और उतारते हैं, तो आप बैग देखेंगे, glass bag दी है, जिसमें dual tone finish हम provide है, यानी नीचे आपका तुर ऐसा dark blue मलता है, उपर आपका navy blue design really really premium looking smartphone, really really premium looking back, और front में आप देखेंगे water notch drop display है, चलिए फोन की बात करते हैं आगे, पहले box में देख लेते हैं क्या है, एक normal charger, आपका USB cable, micro USB cable दी हुई है, लेंथ यहाँ पे, ठीक ठाक है, उसके बात आप देखेंगे SIM ejector tool है, अभी इसका आगस को नहीं फारते, कुछ रजिस्ट्रेशन मैनुवल है, यूजर मैनुवल है, वारंटी कार्ड है, और साथी साथ आपको एक screen guard दिया हुआ है, और यहाँ पे rubber वाला आपको cover दिया हुआ है, जो थोड़ा सा पीछे से texture है, तो आपका लगग लगग लगग, कुछ यह ऐसा दिखेगा, आप यहाँ इसे device को तो हमने कर दिया है, unbox, अब इसके बात जो हमने बात की थी, कि 32 megapixel front facing camera है, तो चलिए गाइस, पहले camera का, यहाँ पे देख लेते हैं, interface, और आप interface देखेंगे गाइस, यहाँ पे video mode है, AI cam mode है, beauty mode है, bokeh mode है, यानि जो आपके portrait mode है, आपके AR shots है, यानि आप यह कुछ AR modules लगा के, front camera में यह AR shots work करते हैं, उसके बाद आप वापस जाएंगे, normal camera mode में, आपको यहाँ उपर HDR mode, wide angle mode, यह सारी options यहाँ पे मिल जाती है, और दोस्तों, camera से जो images घीची है, यहाँ पे आप images देख सकते हैं, selfie से तो मैं बहुत ही खुश हूँ, यानि यह phone देता है, आ आपको high definition बढ़िया selfie, 32 megapixel camera ने तो हाई मजा की दिला दिया, यहाँ पे आप images देखे, zoom करने पर images देखिए, and guys, यह सारी images आप चेक कर सकते हैं, अपने description box में लिंक दिया हुए, सारी की सारी images आप चेक कर सकते हैं, high definition में my website पे जाके, यह AR mode की selfie images जहाँ आप police man या काफी कुछ crazy चीज़े कर सकते हैं, और details देखिए, rare camera भी guys, यहाँ पे 13 megapixel, 8 megapixel, 2 megapixel के 3 lenses वाइट किया हुए हैं, और rare camera बढ़िया काम करता है, यह white feature mode इसमें अच्छा दिया हुआ है, यानि आप जो white images यहाँ पे देख रहे हैं, इसी को मैंने white feature mode में खीचा, तो उसने ही size में आ camera portrait shot काफी बढ़िया खीशा है, यह selfie portrait देखिए, यह normal portrait देखिए, camera के मामले में thumbs up है, phone में 4000 image battery लगी है, battery चलती है, अराम से एक दिन चल जाती है, battery चार्ज होने में भी थोड़ा time लगता है, fast charger यहाँ पे क्योंकि provide नहीं किया गया, लेकिन जब आप इसको चार्ज कर तो अराम से आपको कोई चिंता नहीं होगी, अब gaming पे आज जाएं तो guys, phone में है, 8 core video deck का processor, 3GB RAM, और gaming में, यहाँ पे मैंने PUBG जो आज को सबसे जादा चल रहा है, PUBG खेल के देखा, and guys, यह देखिए, यहाँ पे मैं जो gaming कर रहा हूं, gaming ठीक ठाक है, यह lowest graphic setting में खिलाल चल रह तो कफी heavy game हो गया, लेकिन बाकी आपकी medium ने विल्की gaming हो सकती है, तो इक phone guys, बना किसले है, उन लोग के लिए बना है, जो एक बैतरी look चाते है, अपने phone से, looks ज़रा guys, इसकी देखिए, I'm really impressed with the looks, display अच्छा है, HD plus display है, outdoors में आप जाते है, full screen पे brightness हो जाती है, और अच्छा remote भी अचात है, पीछे भी AI camera दिया हुआ है, तो phone के looks, regular usage, और आप चाहते हैं, अगर एक बढ़िया selfie camera, तो आप चाहते हैं, Infinix X4 की तरह, प्राइस के हिसाब से भी बढ़िया phone है, और hopefully guys, आपके डाउस के रहे होगे, आपको वीडियो पसन आया होगा, प्लीज कर दीचान हैंद।